नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में स्टार्ट करने जा रहे हैं अपनी Adjective की डिटेल की फर्स्ट वीडियो। और हमने इससे पहले Pronoun पूरा कंप्लीट कर लिया है और आप Pronoun का कोई भी आप क्वेश्चन उठाकर देखिए, आप ये वीडियो देख चुके होंगे तो आपके वो सारे क्वेश्चन जो है वो आसानी से सोल्व हो रहे होंगे। इवन कोई रूल नहीं, विद लॉजिक आंसर के साथ, क्योंकि मैंने आपको यहाँ पर कॉन्सेप्ट की एक्सप्लेनेशन दी है कि वो वहाँ पर कोई रूल बना तो बना, क्यों बना और हम उन चीज़ों को कैसे यूज़ करते हैं। सारी चीज़ों को मैंने इन Pronoun की वीडियोस में बहुत अच्छे से समझाया है। और आपको इन्फिनिटी क्या होते हैं, प्रेजेंट पार्टिसिपल क्या होते हैं, पास्ट पार्टिसिपल क्या होते हैं, जीरंड क्या होते हैं, इनके बीच में डिफरेंस के सारे कॉन्सेप्ट मैंने आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर करवाए हैं इन Pronoun की वीडियोस में। ओके, तो वो ये वाली वीडियोस नहीं देखी तो एक अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है English Grammar करके, तो आप जाकर इन Pronoun की वीडियोस को देख लीजिए। और आज हम अपनी इस Adjective की वीडियो में देखिए, जैसे हमने Pronoun का कॉन्सेप्ट किया था ऐसे ही Adjective का करेंगे कि अब हम Adjective का जो फर्स्ट टाइप है प्रॉपर, इसको पहले कवर करेंगे और हर एक टाइप के ऊपर एक अलग अलग वीडियो आएगी ताकि आपका एकदम से सारा बर्डन ना दे दूं, इसलिए पार्ट वाइज इनको कर रहा हूं मैं, ताकि प्रॉपर आए, फिर distributive, demonstrative, possessive, numeral, qualitative, quantitative, ये अलग अलग टाइप के आपके पास पहुंचे ताकि आपका उन वीडियोस के अंदर इंटरेस्ट बने और आपका कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाए। ओके, तो पीडीएफ के लिए मैं आपको बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया मिलेगा टेलीग्राम का, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। अब बात करते हैं इंट्रोडक्शन की। इंट्रोडक्शन किसकी? कॉन्सेप्ट हमने स्टार्ट किया Adjective का, तो ऑब्वियसली Adjective का इंट्रोडक्शन हम करेंगे। Adjective कहते किसको है? देखिए, adjective is a word used to qualify a noun और Pronoun. Adjective वह शब्द है वह शब्द है जो किसी नाउन या फिर कहें Pronoun की विशेषता बताते हैं। Adjective को हिंदी में विशेषण कहते हैं। ओके, विशेषण जो है सर्वनाम या संज्ञा की विशेषता बचाने वाले को विशेषण कहा जाता है। सेम इंग्लिश में ही वही हाल है इसका कि एक Adjective है जो नाउन और Pronoun की को उनकी क्वालिटी या फिर कहीं उनको क्वालिफाई करता है, उसको हम क्या कहते हैं, Adjective कहते हैं। ओके, अब याद करते हैं कि सर कुछ टाइप होते हैं इनके, बेशक होते हैं इनके टाइप्स। अब यहाँ पर आपके सामने टाइप्स लिखे हैं Adjective के। प्रॉपर होता है, न्यूमरल होता है, पोसेसिव होता है, डेमोन्स्ट्रेटिव होता है, डिस्ट्रीब्यूटिव होता है, क्वांटिटेटिव होता है, क्वालिटेटिव होता है, एम्फेटिक होता है, इंटेरोगेटिव होता है, और जो बच जाते हैं हम उनको मिसलेनियस के अंदर कवर कर लेंगे। ओके, और जब मैंने आपको बेसिक्स स्टार्ट करवाए थे, बेसिक्स ऑफ English Grammar या फिर कहेंगे basics of parts of speech, जिसके अंदर हमने Adjective का बेसिक भी समझा था कि किसी सेंटेंस के अंदर हम कैसे पहचानेंगे कि वो Adjective है या नहीं है, उसको कैसे हम आइडेंटिफाई करेंगे, बहुत अच्छे से इन चीज़ों को हमने किया था। और ये सारी चीज़ें बेसिक्स में करवाने के पीछे मकसद ये था कि जब हम डिटेल पे जाएं तो वहां पर आपको किसी भी वर्ड को पहचानने में दिक्कत ना आए। अगर आपने सारी वीडियोस कंटिन्यूटी कंटिन्यूटी में देखी हैं तो मुझे नहीं लगता कि आज आपको Adjective को समझने में कोई प्रॉब्लम होने वाली है। खैर, आज हम स्टार्ट करेंगे अपना प्रॉपर Adjective. ओके, अगर आप नाम से जाने प्रॉपर, आपने नाउन के अंदर जब मैंने बेसिक कराया था तो सबसे पहली वीडियो के अंदर मैंने आपको प्रॉपर नाउन करवाया था, प्रॉपर नाउन कराया था। प्रॉपर नाउन का क्या मतलब होता है? यानी व्यक्तिवाचक संज्ञा, इसको हिंदी में कहते हैं व्यक्ति व्यक्तिवाचक संज्ञा। यानी कि जैसे किसी का नाम हो गया, किसी देश का नाम हो गया, जैसे फ्रांस, तो ये एक कंट्री का एक पर्टिकुलर नेम है, तो इसको क्या कहा जाता है? Proper noun. अब इसी प्रॉपर नाउन से बनते हैं Adjective और इन्हीं को कहा जाएगा प्रॉपर Adjective. क्लियर है यहाँ पर? जैसे Adjective किसी की विशेषता बताते हैं, फॉर एग्जाम्पल जैसे मैं कहूँ स्मार्ट, स्मार्ट राम, तो मैं कहूंगा कि राम क्या है भैया? स्मार्ट है, स्मार्ट राम। तो यहां पर इसकी विशेषता बताने को आ गई। अब जैसे एक हाउस है तो मैं हाउस को कहूं कि बिग हाउस, बिग हाउस, तो यहां पर हाउस की जो है विशेषता बता दी गई, ये नाउन है, नाउन की विशेषता बता दी गई इस वर्ड के द्वारा, तो ये जो वर्ड है वो क्या कहलाएगा? Adjective कहलाएगा। तो ये होती है हमारे सामने Adjective जो किसी नाउन या Pronoun को क्वालिफाई करते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं प्रॉपर Adjective की। तो देखिए मैंने कहा प्रॉपर Adjective किससे बना हुआ होता है? प्रॉपर नाउन से ही बना हुआ होता है। जैसे यहां पर आपके सामने लिखा हुआ है फ्रांस, तो फ्रांस से बनेगा, जैसे हमने यहां पर बना लिया फ्रेंच, तो यानी प्रॉपर नाउन से बन गया प्रॉपर Adjective. जैसे फ्रेंच, फ्रेंच बोले तो फ्रेंच आर्मी या फिर फ्रेंच टैंक या फिर फ्रेंच बुक। तो यहां पर इसके बाद आप कुछ भी नाउन लिख सकते हैं और उसके पहले ये वर्ड लिखा होगा वो उसको क्वालिफाई कर रहा होगा। फ्रेंच आर्मी हो गई या फिर फ्रेंच टैंक हो गया या फिर फ्रेंच बुक हो गई, तो यहाँ पर ये वर्ड जो है उनको क्वालिफाई करने के लिए काम आ रहा है। तो प्रॉपर नाउन से ही बनता है प्रॉपर Adjective. अगला जो वर्ड है आपके सामने ये लिखा हुआ है जर्मनी, ये एक कंट्री का नेम है, एक पर्टिकुलर कंट्री का नेम, और इसी जर्मनी से बनता है हमारे सामने जर्मन। सेम ऐसी German army, German tank, German book. तो ये वर्ड जो है इन नाउन से पहले आके इनको क्वालिफाई कर रहा है, तो इसको हम कहेंगे प्रॉपर Adjective. सेम यहाँ पर हम बात करें स्पेन की, तो स्पेन से बना स्पेनिश, स्पेनिश वही Spanish army, Spanish tank, Spanish book. तो ये वर्ड जो है वो इनसे पहले लगकर इनको क्वालिफाई कर रहा है, तो इसको कहेंगे हम प्रॉपर Adjective. जो प्रॉपर नाउन से बना उसी को हम प्रॉपर Adjective कहते हैं। क्लियर। जैसे अब गांधी, गांधी से बना गांधियन, गांधियन इससे इसका कैसे यूज करेंगे? जैसे गांधियन फिलोसफी होती है ना, गांधियन फिलोसफी, तो इससे जहां पर इस वर्ड ने इसको क्वालिफाई कर दिया उस फिलोसफी को। कैसी फिलोसफी? Gandhian philosophy. तो ये वर्ड क्वालिफाई कर रहा है तो इसलिए बनेगा Adjective. Adjective में हम किसको, इसको क्या कहेंगे? Proper adjective. क्यों? क्योंकि प्रॉपर नाउन से बनकर आया है ये। क्लियर। यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल जैसे मैंने आप लोगों को कराया फ्रेंच, फ्रेंच आर्मी, तो इस आर्मी को ये वर्ड क्वालिफाई कर रहा है तो इसलिए इसको Adjective बोलेंगे, और Adjective में भी proper adjective. Same German, German जो है वो इस टैंक को क्वालिफाई कर रहा है तो यहाँ पर ये Adjective हो जाएगा, लेकिन Adjective में भी कौन सा, प्रॉपर Adjective. क्लियर हुआ यहाँ पर? तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। प्रॉपर नाउन से बनता है क्या, प्रॉपर Adjective यहाँ पर। लेकिन एक छोटा सा नोट आपको ध्यान में रखना है, जैसे क्या, जैसे ये फ्रेंच जो होती है ना, ये एक लैंग्वेज भी होती है, यानी कि फ्रांस से बना जो फ्रेंच वर्ड होता है ये एक लैंग्वेज के तौर पे भी काम करता है। यानी कि जब ये लैंग्वेज बनता है, जब ये वर्ड जब ये वर्ड लैंग्वेज बनता है तो अब ये तब ये क्या बन जाता है, जब ये लैंग्वेज बनता है तब इसको कहा जाता है नाउन। यानी कि जब इस वर्ड ने जब इस वर्ड ने लैंग्वेज का काम किया तो इस वर्ड को हम तब नाउन कहेंगे, तब यहाँ पर इसको Adjective नहीं बोलेंगे। अब बात आती है कि सर कब हम इसको पहचानेंगे कि क्या ये सिंपल फ्रेंच जो वर्ड है वो कब नाउन होगा और कब कब ये एक Adjective बनेगा, कब ये एक Adjective बनेगा। सर हम ये कैसे पहचानेंगे? तो देखिए मैंने कहा ना ये Adjective की फर्स्ट वीडियो है और इससे पहले मैंने लगभग आपको Pronoun का सारा करवा दिया है, बेसिक्स आपको करवा दिए। तो मुझे नहीं लगता कि आपने इतना पढ़ लिया और इतना पढ़ने के बाद तब आपको ये पहचान में ना आए कि कब ये फ्रेंच Adjective होगा और कब ये फ्रेंच नाउन होगा। फिर भी एक सिंपल भाषा के अंदर मैं आप लोगों को बताऊं कि अगर एक सेंटेंस में फ्रेंच के बाद अगर कोई नाउन आ रहा है तब हम कहेंगे कि Adjective है, वरना ये एक नाउन है। टेंशन ना लो, अगर ये बात यहाँ पर समझ में आती है तो काफ़ी अच्छी बात है, वरना हम इसको प्रैक्टिस में समझेंगे। तो सबसे पहले आते हैं हम प्रैक्टिस से जाने से पहले एक छोटा सा कॉन्सेप्ट और हमें करना है। यहाँ पर आपके सामने वर्ड लिखे हुए मिलेंगे, the rich, the poor, the weak, the blind. ये एक्चुअल में है क्या? इसको कहते हैं कॉमन प्लूरल नाउन। देखिए कॉमन प्लूरल नाउन बनता है the plus में Adjective प्लस में नाउन। यहाँ पर जो Adjective होता है वो क्वालिटेटिव टाइप का Adjective होता है, क्वालिटेटिव, क्वालिटेटिव, क्वालिटी बताने वाला, क्वालिटेटिव जो एक टाइप का Adjective होता है, ओके। और नाउन जो है वो यहाँ पर होता नहीं है। तो यानी कि the plus में Adjective और उसके बाद अगर नाउन ना हो तो वो क्या बनाता है, वो कॉमन प्लूरल नाउन बनाता है, ओके। मतलब क्या हुआ इसका, जैसे कि अगर रिच लिखा है, रिच लिखा है और इसके बाद एक रिच मैन लगा दूं तो ये एक Adjective है, ये एक Adjective है यहाँ पर, और यहाँ पर इस मैन को ये क्वालिफाई कर रहा है। लेकिन यहाँ पर अगर मैन को हटाकर और रिच के पहले दा लगा दूं तो ये क्या बता रहा है, यहाँ पर अमीर लोग बता रहे हैं, यानी अमीरों की एक तरीके से कम्युनिटी बताई जा रही है, अमीर लोग, उस कम्युनिटी को बताया जा रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर the poor, the poor का मतलब हो गया यहाँ पर गरीब लोग, यानी गरीबों की एक कम्युनिटी बताई जा रही है, गरीब लोग, यानी कि कॉमन प्लूरल नाउन के तौर पे इसका यूज होने लग जाएगा। The weak, the weak यानी वीक यानी कमजोर, यानी कि कमजोर लोग, उनके तबके को बताया जा रहा है, कमजोर लोग, ओके।
क्लियर हुआ यहाँ पर? The blind, blind का मतलब होता है अंधे, तो यानी कि अंधे लोग, यानी कि अब ये एक अंधों की एक कम्युनिटी को बताने लग गया। ओके, अगर किसी Adjective के मान मतलब कि ये जो Adjective है इनके पहले आपने दा लिख दिया है तो ये क्या करेंगे, एक पूरी कम्युनिटी को बताने लग जाएंगे, इसलिए इनको कहा जाएगा कॉमन प्लूरल नाउन। आया बात समझ में? अब यहाँ पर ध्यान रखना, दा प्लस में Adjective और Adjective में भी कौन से टाइप की, ज्यादातर क्वालिटेटिव Adjective, ध्यान रखना क्वालिटेटिव Adjective, और इसके बाद कोई भी नाउन नहीं होगा। क्लियर हुआ? कोई भी नाउन नहीं होगा। अब अगर ध्यान रखना, the rich man लिखा है, the rich man लिखा है, ओके, दा भी लिखा है, रिच भी लिखा है, लेकिन उसके बाद मैन भी लिखा है, तो यहाँ पर ये कोई कॉमन प्लूरल नाउन नहीं होगा, ये एक सिंगुलर ही नाउन हो जाएगा, सिंगुलर, क्योंकि यहाँ पर जो ये रिच है, जो रिच है ये Adjective है और ये इस मैन को क्वालिफाई कर रहा है, मैन को क्वालिफाई कर रहा है। क्लियर हुआ यहाँ पर? और यहाँ पर ये दा जो आर्टिकल है वो इस मैन के लिए आया हुआ है। ओके, इस चीज को ध्यान रखना। लेकिन यहाँ पर the rich ये एक पूरी कम्युनिटी को, अमीर लोगों की जो कम्युनिटी है उसको प्रदर्शित कर रहा है, उसको रिप्रेजेंट कर रहा है। क्लियर हुआ? तो दा प्लस में Adjective प्लस में नाउन, जहां पर नाउन नहीं होगा, इस चीज को ध्यान रखना। और यहाँ पर ये क्या बनाएंगे, कॉमन प्लूरल नाउन बनाएंगे। अब एक कॉन्सेप्ट आपको समझना है, जैसे मैं यहाँ पर एक चीज लिखता हूं, मैंने लिखा फ्रेंच, एक और फ्रेंच लिखता हूं मैंने, ठीक है, एक फ्रेंच ये लिखा, एक मैं लिखता हूं the French, the French. Okay, अब इस चीज में समझना है ये फ्रेंच, ये फ्रेंच और ये the French में क्या फर्क है। ये अकेला जो फ्रेंच है ना, ये अकेला जो फ्रेंच है, अब यहाँ पर ये एक तौर पर हम इसको कहेंगे कि ये एक लैंग्वेज के तौर पे काम कर रहा है, ये एक लैंग्वेज के तौर पे काम कर रहा है। अगर ये लैंग्वेज के तौर पे काम कर रहा है तो हम इसको कह देंगे कि ये एक नाउन है, ये एक नाउन है। एट the same time ये वाला जो फ्रेंच है, इस फ्रेंच की बात करूं तो मैं अब यहाँ पर एक तो फ्रेंच आ गया जो नाउन बनेगा, लेकिन ये एक Adjective बनेगी अगर इसके बाद अगर इसके बाद कोई नाउन यहाँ पर लिखा हुआ होता, जैसे फ्रेंच आर्मी, फ्रेंच टैंक, तो यहाँ पर ये एक Adjective बन जाती। लेकिन ये जो फ्रेंच है, ये दा लिखा हुआ है इसके पहले, तो ये एक कम्युनिटी को बता रहा है, यानी कि यानी कि फ्रेंच फ्रेंच लोग, यानी फ्रेंच कम्युनिटी को ये बता रहा है। क्लियर हुआ? तो फ्रेंच में आपको और द इस फ्रेंच में और the French में जो डिफरेंस है, अच्छा यहाँ पर ये लगाना भूल गया, इन तीनों के बीच में जो डिफरेंस है वो आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा, ये उम्मीद करता हूँ मैं। अब यहाँ पर प्रैक्टिस टाइम आते हैं और प्रैक्टिस करते हैं और चीज़ों को समझते हैं। कुछ सेंटेंसेस आपके सामने दिए हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल इन सेंटेंसेस को आपको करना है। कैसे करेंगे? हर एक सेंटेंस को मैंने आप लोगों को ब्रेक करना सिखाया हुआ है। हर एक का एक्सरे करिए कि यहाँ पर किस वर्ड का क्या Parts of Speech है। फिर हम इनके एरर पे जाएंगे, कैसे हम जो Adjective है, जो कॉमन प्लूरल नाउन है, उनको कैसे यूज करेंगे। तो फर्स्ट अटेम्प्ट आपको करना है, वीडियो को पॉज करिए और करने की कोशिश करिए।
तो चलिए, उम्मीद करता हूं कि आपने फर्स्ट अटेम्प्ट खुद किया होगा। देखिए करेंगे तभी आप लोगों को चीज़ें समझ में आई होंगी। अब बात करते हैं फर्स्ट सेंटेंस की। फर्स्ट सेंटेंस बोला the French is the mother tongue of French. अब यहाँ पर हमने इसको ब्रेक करने की शुरुआत की इस इज से। इज यहाँ पर क्या है? मेन वर्ब है। इज यहाँ पर क्या है? मेन वर्ब है। ये the mother tongue, the mother tongue यानी मातृभाषा, मातृभाषा इसकी हिंदी होती है। Is the mother tongue, ये जो मदर टंग है ये है आपके सामने सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। ये हो गया आपके सामने सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। ये कंपाउंड नाउन है, ठीक है, ध्यान रखना है, कंपाउंड नाउन है मतलब कि यहाँ पर दो वर्ड मिलकर एक नाउन के तौर पे काम कर रहे हैं, तो इसको कंपाउंड नाउन कहा जाएगा। ओके, कंपाउंड नाउन कहा जाएगा। ऑफ प्रीपोजिशन है, ऑफ प्रीपोजिशन है, और प्रीपोजिशन के बाद उसके क्या आते हैं? प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट आते हैं। ये हो गया प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट। अब the article है, इज यहाँ पर मेन वर्ब हो गया। अब इज कहेगा कि लाओ मेरे लिए सब्जेक्ट लाओ, तो ये the French जो है यहाँ पर, the French जो है यहाँ पर क्या बनेगा? ये सब्जेक्ट बनेगा। ओके, ये सब्जेक्ट बनेगा। अब बात कर लेते हैं इस सेंटेंस में एरर क्या है। अभी जैसे मैंने आप लोगों को एक बात बोली थी, यहाँ पर एक बात जो बोली थी कि एक फ्रेंच है, एक और फ्रेंच है और एक the French है। ये तीन वर्ड मैंने आप लोगों को अभी करवाए हैं, ठीक है। ये फ्रेंच एक लैंग्वेज होगी, ये फ्रेंच एक लैंग्वेज होगी, अकेली आएगी तो, एक अकेली आएगी तो लैंग्वेज होगी, तब इसको हम कहेंगे कि नाउन है। ओके, ये फ्रेंच अगर इसके बाद अगर इसके बाद यहां पर कोई नाउन लिखा होता, for example French army, French army, तब यहां पर ये फ्रेंच जो है वो Adjective होती, तब यहां पर जो है ये फ्रेंच Adjective होती। क्लियर यहाँ पे। अब ये जो the French लिखा हुआ है ये क्या बता रहा है? ये फ्रेंच लोगों के बारे में बता रहा है कि फ्रेंच लोग, फ्रेंच लोग, इनके बारे में बता रहा है यहाँ पर। तो यहाँ पर जरा देखो, ये लिखा हुआ है आपके सामने the French, the French. अब इसकी अगर मैं हिंदी करूं तो ये हो जाता है फ्रेंच, फ्रेंच लोग, फ्रेंच लोग। अब यहाँ पर ये अकेला फ्रेंच लिखा हुआ है, इसके बाद कोई भी नाउन आ नहीं रहा, तो यहाँ पर बात हो रही है लैंग्वेज, यानी कि एक भाषा की बात हो रही है यहाँ पर। ओके, भाषा की बात हो रही है। अब जरा देखो इसकी हिंदी करते हैं। इसकी हिंदी हुई कि फ्रेंच लोग, फ्रेंच लोग मदर टंग है, फ्रेंच लोग मदर टंग है, यानी कि फ्रेंच लोग जो है वो मदर भाषा है फ्रेंच की। अरे ये क्या बात हुई, होने तो ये थी ना कि फ्रेंच भाषा जो है वो मदर टंग है फ्रेंच लोगों की। आए बात समझ में कि यहाँ पर एरर क्या है? तो यहाँ पर आपको क्या करना था, ये जो दा है ये हटाना था, ये आपको हटाना था, और ये दा जो है वो यहां पर लगाना था।
The French. Clear यहाँ पे। अब काफी सारे ये बोल सकते हैं कि सर हम ये दा यहाँ पर क्यों लगाएं, यहाँ पर फ्रांस कर दें तो भाई बेशक कर सकते हो, इसमें दिक्कत थोड़ा है, इसको कर सकते हो। लेकिन अगर आपको एग्जामिनर ऐसी चीज दे रहा है तो वो आपसे ये पूछने की कोशिश कर रहे हैं कि भैया आपको ये दा वाला कॉन्सेप्ट आता है कि नहीं आता है, करने को तो आप इसको ऐसे भी ठीक कर सकते हो। क्लियर हुआ? तो इस चीज का ध्यान रखना है आपको। अब आगे आते हैं, आगे लिखा हुआ है Pondicherry, Pondicherry was ruled by French even after independence. अब यहाँ पर वॉज जो है वो होगी आपके सामने हेल्पिंग वर्ब, रूल्ड जो है वो है मेन वर्ब। ये पैसिव में लिखा हुआ, आपको पता है ना, बी की फॉर्म प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म, ये जो स्ट्रक्चर है, ये जो स्ट्रक्चर है वो आपको पैसिव की याद दिलाता है, मतलब कि पैसिव बनाता है। ध्यान रखना इस चीज को, ओके। ये पैसिव बन जाता है यहाँ पर। अब यहाँ पर आपके सामने लिखा हुआ है Pondicherry was ruled by, by जो है ये प्रीपोजिशन है, तो यहाँ पर आ गई प्रीपोजिशन, और प्रीपोजिशन कहता है मेरे लिए लेके आओ एक नाउन, तो फ्रेंच यहाँ पर आ गया आपके सामने नाउन, तो ये अपना प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट। इवन, इवन ये एक एडवर्ब है, मुझे लगता है कि बच्चे को जो दिक्कत आई होगी यहाँ पर आई होगी, आफ्टर प्रीपोजिशन है, आफ्टर एक, अरे यहाँ पर प्रीपोजिशन है, एक मिनट मैं इसको रफ कर देता हूँ। आफ्टर यहाँ पर क्या होगी, एक प्रीपोजिशन होगी, और प्रीपोजिशन के बाद यहाँ पर क्या है, ये इंडिपेंडेंस जो लिखा हुआ है वो यहाँ पर इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट बन रहा है। ओके, क्लियर हुआ यहाँ पर। अब बात करें इस इवन की, देखिए ये जो इवन है ये इस प्रीपोजिशन को क्वालिफाई कर रहा है, और आज आपको एक कॉन्सेप्ट पता चलेगा कि जो एडवर्ब होती है वो प्रोना, जो वो एडवर्ब है वो प्रीपोजिशन को, कंजंक्शन को, इवन एक सेंटेंस को भी क्वालिफाई कर सकती हैं, और ये कॉन्सेप्ट आप लोगों को अभी मैं करवाऊंगा। देखिए हमने शुरुआत देखी थी, हमने बिल्कुल शुरुआत से देखा था, हम नाउन Pronoun पहचानने पे आए थे। आज हम बहुत ज़्यादा एक ऊपर लेवल पे आ गए हैं, और आज मैं आप लोगों को एडवर्ब जो एज जो एक Pronoun को क्वालिफाई, जो एक प्रीपोजिशन को क्वालिफाई कर सकता है, जो एक कंजंक्शन को क्वालिफाई कर सकता है, और जो इवन एक सेंटेंस को क्वालिफाई कर सकता है, इन चीज़ों को हम आज सीखने वाले हैं। ओके, तो यहाँ पर देखिए ये पौंडीचेरी क्या हो गया, इस वोज का, इस वोज का क्या हो जाएगा यहाँ पर सब्जेक्ट हो जाएगा, यहाँ पर ये हो जाएगा सब्जेक्ट हो गया यहाँ पर। अब इस सेंटेंस में दिक्कत क्या है, दिक्कत यह है कि इसमें बोला गया है कि पांडिचेरी के ऊपर रूल किया गया था, रूल किया गया था फ्रेंच भाषा के द्वारा, फ्रेंच भाषा के द्वारा। अरे भैया फ्रेंच भाषा के द्वारा कैसे किया जाएगा, फ्रेंच लोगों के द्वारा किया जाएगा ना। तो यहाँ पर फ्रेंच के पहले आना था, यहाँ पर लिखना था आपको, एक मिनट, यहाँ पर लिखना था आप लोगों को दा, यानी कि Pondicherry was ruled by the French even after independence, यानी कि पौंडीचेरी के ऊपर रूल यानी शासन किया गया था फ्रेंच लोगों के द्वारा हमें आज़ादी मिलने के बाद भी। क्लियर हुआ? तो ये आपके सामने एरर इस फ्रेंच से पहले आ जाएगा। तो इस दा को लगाना, उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि कहाँ पर लगाया गया है।
आगे आते हैं, अगले सेंटेंस में बोला गया है कि Mister Verma has been learning the French for the last six month. तो यहाँ पर हैज ये होगी आपके सामने हेल्पिंग वर्ब, बीन ये होगी फिर से helping verb, been learning, learning होगी आपके सामने मेन वर्ब। भैया मिस्टर वर्मा जो है वो लर्निंग यानी सीख रहे हैं, कौन सीख रहा है? मिस्टर वर्मा सीख रहे हैं। तो ये क्या बनेगा आपके सामने? सब्जेक्ट, नाउन है। ओके, तो लर्निंग, लर्निंग क्या है भाई? फ्रेंच, फ्रेंच सीख रहे हैं, तो फ्रेंच के यहाँ पर आपके सामने आएगा ऑब्जेक्ट, रिसीवर है इस सेक्शन का, फॉर प्रीपोजिशन है और प्रीपोजिशन के बाद आते हैं उसके ऑब्जेक्ट। तो मंथ्स, मंथ्स जो है इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट बन जाएगा यहाँ पर। और ये सिक्स, सिक्स जो है ध्यान रखना, ये सिक्स जो है वो इस मंथ को क्वालिफाई करने वाला Adjective है, लेकिन ये लास्ट, ये लास्ट किसको क्वालिफाई कर रहा है, इस मंथ को या इस सिक्स को? अगर ये मंथ को क्वालिफाई करता तो लास्ट मंथ होता ना, पिछला मंथ। ये भैया ये इस सिक्स को क्वालिफाई कर रहा है, और एक वर्ड जो Adjective को क्वालिफाई कर दे उसको कहते हैं एडवर्ब। ओके, ये हो गया आपके सामने एडवर्ब। अब बात करते हैं यहाँ पर, ये the article हो गया, ओके ये आर्टिकल है। अब यहाँ पर प्रॉब्लम क्या है इसके ऊपर आते हैं। देखिए फ्रेंच, मिस्टर वर्मा जो है वो फ्रेंच को सीख रहे हैं, यहाँ पर the French लिखा हुआ है, यहाँ पर the French लिखा हुआ है, तो अगर ये the French लिखा हुआ है तो इसका मतलब हुआ फ्रेंच लोग। तो क्या मिस्टर वर्मा फ्रेंच लोगों को सीख रहे हैं पिछले महीने, पिछले छह महीनों से? अरे भैया मिस्टर वर्मा जो है वो फ्रेंच भाषा को सीख सीख सकते हैं ना। तो यहाँ पर जो है वो दा नहीं आना था, यहाँ पर जो है वो दा नहीं आना था, अकेला फ्रेंच आना था। तब यहाँ पर बात बनती कि Mister Verma has been learning French for the last six month, तो यहाँ पर आना था अकेला फ्रेंच, तो ये एरर था इसके अंदर। क्लियर हुआ? अब अगले सेंटेंस पे आते हैं। अगला सेंटेंस है the poor who lives below the poverty line is often neglected by government. तो यहाँ पर देखिए who lives below the poverty line, तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं the poor, इसको एक बार छोड़ देते हैं, हु के ऊपर आते हैं, इसको हम कहते हैं रिलेटिव Pronoun. ये रिलेटिव Pronoun का कॉन्सेप्ट मैंने आप लोगों को करवाया था, ये रिलेटिव Pronoun का कॉन्सेप्ट मैंने आप लोगों को बहुत अच्छे से करवाया हुआ है। लीव्स, लीव्स जो है ये है मेन वर्ब नंबर टू कर लेते हैं, ठीक है, वन भी आएगी अभी। बिलो, बिलो जो है ये है प्रीपोजिशन, ये है प्रीपोजिशन। बिलो पॉवर्टी लाइन, ये पॉवर्टी लाइन जो है वो एक तरीके से आप इसको कह सकते हो ये प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, ये प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, कंपाउंड नाउन है, ठीक है। इज, ये आगे आपके सामने हेल्प, ये आगे आपके सामने हेल्पिंग वर्ब, ये आगे आप, अरे यार क्या हो रहा है, ये आगे आपके सामने हेल्पिंग वर्ब। नेग्लेक्टेड, ये हो गया आपके सामने main verb number first, second तो ये रही, फर्स्ट यहाँ पर आई।
ऑफन, ऑफन इस वर्ब को क्वालिफाई कर रहा है, तो ये आ गया आपके सामने एडवर्ब, ये आ गया एडवर्ब, बाय प्रीपोजिशन है और गवर्नमेंट जो है इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, ये हो गया प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट। तो अब जरा देखो, ये आई आपके सामने वर्ब, इस वर्ब को चाहिए अपना सब्जेक्ट, ठीक है, इस वर्ब को चाहिए अपना सब्जेक्ट। तो इसके लिए जो सब्जेक्ट जो बनेगा वो बनेगा भाई, जो आप यहाँ से चलेंगे चलेंगे ये पुअर, ये पुअर बनेगा इसका, यानी कि the poor बनेगा इस वर्ब का सब्जेक्ट, ये बनेगा सब्जेक्ट। ओके, अभी मैंने आप लोगों को करवाया the plus में Adjective, the plus में Adjective, ये वही कॉन्सेप्ट है। वो क्या बताता है? वो बताता है common plural noun. Common plural, plural है तो प्लूरल के लिए वर्ब कैसी लगेगी? प्लूरल ही लगेगी। तो यहाँ पर इज लगा हुआ है, वो एक सिंगुलर है, तो यहाँ पर क्या आनी थी? आर आनी थी, ध्यान रखना इस चीज को। अब यहाँ पर सेम ये हु जो है वो एक रिलेटिव Pronoun है, हु जो है एक रिलेटिव Pronoun है, वो आएगा किसके अकॉर्डिंग भाई, किसको रेफर कर रहा है? इस पुअर को, पुअर the poor को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो यहाँ पर इसको रेफर कर रहा है। तो ये पुअर, the poor है क्या? The poor है कॉमन प्लूरल नाउन। अब यहाँ पर ये भी तो कॉमन प्लूरल नाउन ही हो जाएगा, तो वर्ब जो इसके अकॉर्डिंग आएगी तो वो भी प्लूरल ही आएगी, तो लीव, लीव्स क्यों नहीं, लीव्स नहीं आएगा, यहाँ पर लीव आएगा। तो ये चीज़ें ध्यान रखनी है आप लोगों को। तो ये पूरा कॉन्सेप्ट कैसे काम करता है, उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छे से चीज़ें समझ में आ रही हैं। ये आपको सारा लिखना है, ये सारा लिखना है, अगर आपने नहीं लिखा है तो यहाँ पर फ्रेंच, फ्रेंच, ये the French, इनके वर्क, सब कुछ आपको अपनी कॉपी के अंदर उतारना है। केवल वीडियो देखने से ही English Grammar के कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आते जब तक आप अपनी पेन कॉपी लेकर नहीं बैठोगे। इस चीज़ को ध्यान रखना। आगे आते हैं, अब यहाँ पर लिखा है the poor man, the poor man, ये वही कॉन्सेप्ट है, the poor, poor यहाँ पर Adjective है, अब ध्यान रखना। मैन, मैन ये पुअर इसको क्वालिफाई कर रहा है। अभी मैन को छोड़ते हैं, देखते हैं क्या बनता है। हु यहाँ पर फिर से रिलेटिव Pronoun है, कुड यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब है, नोट यहाँ पर एडवर्ब है, एडवर्ब है, रिपे, रिपे जो है वो मेन वर्ब है, इसको क्वालिफाई कर रही है note. The loan, repay what the loan, the loan जो है यहाँ पर हो जाएगा आपके सामने ऑब्जेक्ट हो जाएगा। वर, वर हेल्पिंग वर्ब है, और अरेस्टेड, अरेस्टेड जो है मेन वर्ब नंबर वन है। दो कहाँ पर थी? दो ये रिपे थी, ठीक है, मेन वर्ब नंबर फर्स्ट होगी। अब इस वर्ब को, अब इस वर्ब को अपना क्या चाहिए? इस वर्ब को चाहिए अपना सब्जेक्ट, तो ये रहा आपके सामने सब्जेक्ट यहाँ पर। अब जरा देखो, ये the poor man, ये मैंने आप लोगों को बताया था, अगर the poor लिखा है, देखिए the poor लिखा है, the poor लिखा है, तो ये होता हो जाता है आपके सामने कॉमन प्लूरल नाउन। लेकिन अकेला ये कहें कि the poor, the poor man लिखा है, the poor man लिखा है, तो ये सिंगुलर नाउन हो जाता है, सिंगुलर नाउन हो जाता है। देखिए यहाँ पर the poor man ये एक सिंगुलर नाउन है, तो वर्ब इसके अकॉर्डिंग आनी चाहिए, तो वर क्यों लगेगा यहाँ पर, इसको कट करेंगे, इसकी जगह पे क्या आएगा, वोज आएगा।
क्लियर हुआ? और ये हु जो है इस मैन को रिप्रेजेंट कर रहा है, यानी इस पुअर मैन को रिप्रेजेंट कर रहा है, बाकी यहाँ पर तो कोई दिक्कत है नहीं। तो उम्मीद करता हूँ ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा कि हम Pronoun को कैसे यूज़ करते हैं, कॉमन प्लूरल नाउन को हम कैसे यूज़ करते हैं, कैसे इससे ड्राइव होकर हमारे सामने एरर आते हैं। क्लियर? अब यहाँ पर एक छोटा सा कॉन्सेप्ट और कराना है, वो है आपके सामने ये इस ई वन का कॉन्सेप्ट, एडवर्ब का कॉन्सेप्ट। अभी तक हमने आपको जो भी इस वीडियो के अंदर आपको जो देखने को मिला है, जितनी भी हमने Pronoun की वीडियो कर ली है, बेसिक्स की वीडियो कर ली है, उसके अंदर मैंने आप लोगों को बताया था कि जो एडवर्ब होती है वो Adjective को क्वालिफाई कर देती है, वो खुद को क्वालिफाई कर देती है, वो वर्ब को क्वालिफाई कर देती है। देखिए यहाँ पर ऑफन जो है वो इस वर्ब को क्वालिफाई कर रहा है, ये हो गया आपके सामने। ये जो वर्ड है वो Adjective को क्वालिफाई कर रहा है, तो इसलिए एडवर्ब होगी यहाँ पर। लेकिन आज जो आपने पढ़ा है कि एक एडवर्ब जो है वो एक प्रीपोजिशन को भी क्वालिफाई कर देती है, तो यहाँ पर अब हम इस कॉन्सेप्ट को और अच्छे से समझ लेते हैं। ठीक है, इसको कहते हैं एक्स्ट्रा ज्ञान। अब यहाँ पर बात करते हैं an adverb can qualify preposition, conjunction और होल सेंटेंस। भाई वो प्रीपोजिशन को भी क्वालिफाई कर सकती है, वो एक कंजंक्शन को भी क्वालिफाई कर सकती है और पूरे एक सेंटेंस को भी क्वालिफाई कर सकती है। कैसे, जरा इन तीन सेंटेंसेस से समझते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा है they hit Rajesh just below his knee. They they यहाँ पर हो गया आपके सामने सब्जेक्ट, दे हो गया आपके सामने सब्जेक्ट। हिट जो होगी मेन वर्ब होगी। हिट किसको हिट किया? राजेश को हिट किया, तो राजेश क्या बनेगा? ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट बनेगा। बिलो जो है वो प्रीपोजिशन है और इस प्रीपोजिशन के बाद चाहिए प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट, नी जो है इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट बनेगा। ही जो है वो इसके ऊपर अधिकार जताने वाला पोसेसिव, पोसेसिव Adjective हो जाएगा। अब बात करते हैं इस जस्ट की। इस जस्ट की अगर हम बात करें तो ये क्या कर रहा है भाई, यहां पर देखो they hit Rajesh just below, उसके जस्ट बिलो, नी के जस्ट बिलो उसने हिट किया, तो ये जस्ट जो है वो इसको क्वालिफाई कर रहा है। और जस्ट इसको कैसे किसी चीज को क्वालिफाई कर सकता है, जरा सोचो। They hit Rajesh just, they hit Rajesh just, ये भैया हिट जस्ट क्या होता है भाई, जस्ट बिलो his नी, तो ये जस्ट जो है इस बिलो यानी इस प्रीपोजिशन को क्वालिफाई कर रहा है, तो यहाँ पर एक प्रीपोजिशन को क्वालिफाई कर रहा है, तो इसलिए इसको बोला जाएगा एडवर्ब। सेम अगले सेंटेंस में देखो, यहाँ पर लिखा हुआ है he was hit by a bike exactly when he picked your call. तो यहाँ पर वो जो है वो हेल्पिंग वर्ब है, वो जो हेल्पिंग वर्ब है, हिट जो है यहाँ पर मेन वर्ब है, ये पैसिव है, ये वर्ब की थर्ड फॉर्म है। देखिए हिट की तीनों फॉर्म जो है वो सेम चलती हैं, हिट हिट हिट, जैसे आपने सुना होगा कट कट कट, ये तीनों फॉर्म्स ऐसे सेम चलती हैं, cut cut cut, hit hit hit, put put put. ऐसे ही यहाँ पर आपके सामने हिट जो है यहाँ पर मेन वर्ब मेन वर्ब है, ये वर्ब की थर्ड फॉर्म है। अच्छा सेकंड फॉर्म क्यों नहीं हो सकती? क्योंकि भैया इसके साथ वोज आया हुआ है, वोज आया हुआ है। फर्स्ट फॉर्म इसलिए नहीं हो सकती क्योंकि ऑलरेडी वोज आया हुआ है, तो यहाँ पर इस चीज़ को ध्यान रखना। तो ही जो है वो इस वर्ब का यहाँ पर क्या है, सब्जेक्ट है।
ही जो है क्या यहाँ पर सब्जेक्ट हो गया। They hit, he was hit, he was hit, उसे हिट किया गया, बाय प्रीपोजिशन होगी, बाय अ बाइक, बाइक जो है इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो गया यहाँ पर। अब when, when यहाँ पर कंजंक्शन है, व्हेन यहाँ पर कंजंक्शन है, व्हेन जब, कब हिट किया, ही पिक्ड your call, जब उसने तुम्हारी कॉल पिक की थी तब उसको हिट कर दिया था एक बाइक ने, तो ही यहाँ पर फिर से सब्जेक्ट नंबर दो हो जाएगा, यहाँ पर फर्स्ट आ चुका है। पिक्ड मेन वर्ब नंबर दो हो, हो जाएगी यहाँ पर क्योंकि फर्स्ट आ चुकी है। Your call, picked, picked what call, तो यहाँ पर ये ऑब्जेक्ट हो जाएगा। यूअर इसके ऊपर अधिकार जताने वाला Adjective हो जाएगा, वो भी पोसेसिव Adjective. अब जरा इस एग्जैक्टली पे आते हैं, जरा सोचो ये एग्जैक्टली क्या कर रहा है भाई, कब हिट किया एग्जैक्टली, एग्जैक्टली तभी जब जब उसने मतलब कि जब तुम्हारी कॉल उठाई थी तब वहां पर, तो एग्जैक्टली जो है वो इस कंजंक्शन को क्वालिफाई कर रहा है, इस कंजंक्शन को क्वालिफाई कर रहा है, तो ये बन जाएगी आपके सामने एडवर्ब। ठीक है, तो एक एडवर्ब जो है वो प्रोना जो प्रीपोजिशन को भी क्वालिफाई कर सकती है, एक कंजंक्शन को भी क्वालिफाई कर सकती है। तो ये हो गया हमारे सामने ये दो तो काम। अब बात आते हैं इस होल सेंटेंस की, जरा ये वाला लास्ट सेंटेंस पढ़ेंगे हम। फॉर्चुनेटली यानी दुर्भाग्य से, ओ भाग्य से, he was not present there at the time of that accident. तो यहाँ पर अगर हम बात करें, ही सब्जेक्ट हो गया, वो जो है वो मेन वर्ब हो गया, वो जो है वो मेन वर्ब हो गया। Not present, not यहाँ पर ये हो गया आपके सामने एडवर्ब होगी, नॉट जो होगी आपके सामने एडवर्ब होगी यहाँ पर, और प्रेजेंट जो है ये होगी आपके सामने Adjective, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट का काम कर रहा है। प्रेजेंट there, there जो है वो एडवर्ब है, प्रेजेंट जो एडवर्ब है, ओके। एट जो है वो प्रीपोजिशन है, एट the time, time जो है इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, the article है, ऑफ प्रीपोजिशन है, एक्सीडेंट इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो गया हमारा, दैट इसके ऊपर इशारा करने वाला डेमोन्स्ट्रेटिव, डेमोन्स्ट्रेटिव Adjective है। ओके, तो ये हो जा रहा है हमारे सामने ये पूरा सेंटेंस जो हमने एक्सरेज का कर लिया। अब जरा इस वर्ड के ऊपर आते हैं जिसमें लिखा हुआ है फॉर्चुनेटली। ये फॉर्चुनेटली क्या कर रहा है भाई, क्या ये ही को क्वालिफाई कर रहा है या इस पूरे सेंटेंस को क्वालिफाई कर रहा है? जरा सोचो कि शुक्र है कि तुम वहां नहीं थे उस एक्सीडेंट के दौरान, भाई पूरी उस बात को क्वालिफाई किया गया ना, भाग्य से तुम वहां नहीं थे जब वो एक्सीडेंट हुआ था। तो ये वर्ड जो है फॉर्चुनेटली इस पूरे इस पूरे सेंटेंस को क्वालिफाई कर रहा है, तो ये हो जाएगा आपके सामने एडवर्ब। क्लियर। तो आज हमने एडवर्ब के कुछ कॉन्सेप्ट भी सीख लिए हैं, प्रॉपर Adjective भी हमने सीख लिया है। फिर से ये सारा कॉन्सेप्ट आप लोगों को लिखा लिखाया मिलेगा, लेकिन मैं फिर से रिकमेंडेड करूंगा कि ये चीज़ें आपको लिखनी है। लिखे लिखाए मिलने में उतना मज़ा नहीं आता या फिर कहीं उतना समझ में नहीं आता जितना खुद आप अपने खुद के नोट्स बनाते हैं। तो वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें और अपने कमेंट में लिख सकते हैं कि आपको क्या आप समझ में नहीं आया, क्या आपको और अच्छे से चीज़ें चाहिए, सारी चीज़ें अपने डाउट को आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। और यहाँ पर लाइक करें क्योंकि इससे मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, इससे तो और ही ज़्यादा मिलता है। और कुछ ज़्यादा ही पसंद आए हैं तो भाई आप क्या कर सकते हैं, इस चैनल को भी शेयर कर सकते हैं, साथ ही साथ इस वीडियो को भी शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ। Thank you for watching this video.